Hello Friends, good evening, नमस्कार, सत श्री अकाल जी दोस्तों। मैं दीपक रोहिला आपका स्वागत करता हूं Money Mantra के एक और यूट्यूब वीडियो में। और आज बात करेंगे मार्केट में। मार्केट में आज ज़बरदस्त गिरावट थी जो कल भी लग रहा था आपको। आपने कल मार्केट में जो सेंटीमेंट्स थे, यूएस मार्केट कैसा नेगेटिव जा रहा था, यूएस फ्यूचर आज भी अभी एट प्रेजेंट देखोगे तो अभी भी यूएस फ्यूचर नेगेटिव में है, तो कल पूरे चांस है कि कल मार्केट नेगेटिव नोट पे ओपन होगी। तो उसके लिए भी आप लोगों ने तैयारियाँ की होंगी I guess. तो कल भी हमने कुछ स्टॉक फिर भी डिस्कस किए थे जिन्होंने आज भी पैसा बना के दिया आपको। और स्टॉक डिस्कस करने से पहले आज का देखो बहुत बढ़िया टाइम था। आज मैं हमेशा बोलता हूँ जब मार्केट में ऐसी गिरावट आती है तो आपको तुरंत अपने जो Portfolio stocks की लिस्ट है वहाँ पे चले जाना चाहिए। और वहाँ पे अलग-अलग सेक्टर के, इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेक्टर है, पावर सेक्टर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और सेमीकंडक्टर है, तो इन सेक्टर में अलग-अलग सेक्टर में जाइए और आप अलग-अलग सेक्टर के आपने स्टॉक चूज होने चाहिए। आपके पास 10 से 12 या 15 stocks का ऐसा सेट होना चाहिए हमारे पास कि मार्केट गिरती है तभी परचेज करने हैं stocks. तो आज भी हमने कुछ परचेजिंग करी है और stocks हमारे वही हैं जो हम रेगुलरली डिस्कस करते हैं। आज के जो stocks हैं, मैं stocks की डिटेल्स सेक्टर वाइज मैं अपना जो टेलीग्राम का चैनल है ये Money Mantra विद दीपक रोहिला, यहाँ पे मैं अपलोड कर दूंगा आज और कल में, और वहाँ से आप चाहो तो चेक कर सकते हो, टैली कर सकते हो, कुछ स्टॉक आप चाहे तो ऐड करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। आज देखने वाली क्या चीज़ है, आप आज एफ आई आईज ने दस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर करोड़ का माल बेचा है और डी आई आई ने फिर भी खरीदा है। डी आई आई ने बेचा नहीं अभी, तो डी आई आई अभी भी खरीद रहे हैं। तो कुछ तो बात होगी कि डी आई आई खरीद रहे हैं या इनको पता नहीं है कि क्या हो रहा है मार्केट में। आज जो कैंडल बनी है एक हैमर कैंडल बनी है डेली के अंदर। नेक्स्ट सपोर्ट है 21,440। अगर ये ब्रेक होता है तो फिर हमको यहाँ तक के लिए भी तैयार रहना चाहिए, 21,300, 21,220, 30 और 20,980, ये लेवल के लिए भी हमको तैयार रहना चाहिए अगर ये ब्रेक होता है तो। और होपफुली अगर इसको सर्वाइव करता है तो हम वापस से फिर नए ऑल टाइम हाई के लिए जो भी लेटेस्टली हमने Nifty ने बनाया है 22,124 का, तो क्या पता उसको भी ब्रेक कर दें। तो मार्केट इलेक्शन से पहले जिग जग जिग जग तो चल रहा है कुछ। तो बड़ा रीजन था आज के गिरावट का कि H D F C bank के रिजल्ट्स बहुत बुरे ही है, उसका उससे भी बुरा रिजल्ट देखो यहाँ पे दिखेगा। Bank Nifty आज सवा चार परसेंट नीचे थी, बहुत बड़ा रीजन था H D F C bank. H D F C bank गिरा, उसके साथ और भी दूसरे बैंक गिरे, तो इसने भी हैमर कैंडल टाइप बनाया है।
नेक्स्ट सपोर्ट जो इस वाली कैंडल का लो था वो है 45,470, उसके बाद 44,790। तो इनके लिए आप जा सकते हो। मार्केट डाउन है तो उम्मीद करता हूँ कि बहुत सारे लोगों ने पी बाय करके गए होंगे, तो I wish कि कल सबका पैसा बने। और अभी चलते हैं stocks की तरफ कि कौन से stocks हैं जहाँ पे हमको अभी भी मार्केट में कुछ देखो गिर, गिरावट वाली मार्केट में आज मुंजाल सोहा 5% के रिटर्न दिए हैं मुंजाल सोहा ने। मुंजाल सोहा ने अभी जो एक रेंज था, रेंज से बाहर निकला था कुछ दिन पहले, इस रेंज से बाहर निकला था इस वाली कैंडल पे, तो उसको रीटेस्ट किया, परफेक्ट रीटेस्ट बोल सकते हो आप। इसके डेली कैंडल में आप इसको चेक कर सकते हो। स्टॉक अभी वन सेवेंटी रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। अब ये एक पोल फ्लैग बन गया है यहाँ पे, तो पोल फ्लैग का एक Breakout मिल गया अपने को। तो यहाँ पे आप मान के चले कि ये मुंजाल सोहा आपको यहाँ पे लेके जा सकता है, 230 के लेवल्स तक भी आपको लेके जा सकता है। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, कुछ क्वांटिटी अगर आपके पास पहले से ही है तो होल्ड कीजिए, नहीं है तो आप ऐड करते रहिए। 170 पे ट्रेड कर रहा है स्टॉक, स्टॉप लॉस रखना चाहिए हमको। ये अभी भी ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट थी तो इसी का स्टॉप लॉस हम रखना चाहते हैं, रख सकते हैं, पर फिर भी हम चाहते हैं कि थोड़ा सा सेफ हो गए हम 153 ये जो लेवल है यहाँ का स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं। तो कोई भी नहीं चाहेगा ना कि उसका स्टॉप लॉस जाए, तो हम भी नहीं चाहते कि हमारा स्टॉप लॉस जाए। हाँ जाते हैं स्टॉप लॉस किसी किसी स्टॉक में, तो उसके लिए हमको तैयार भी रहना चाहिए। मार्केट है, अप एंड डाउन रहेंगे। मुंजाल सोहा अभी वन सेवेंटी रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है, हमको 190, 210 और 230 इन टारगेट के लिए मुंजाल सोहा में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आपको ये दिखा देते हैं, ये वीकली कैंडल पे बड़ा अच्छा लग रहा है, परफेक्ट रीटेस्ट हुआ, यहाँ से स्टॉक ऊपर जाना स्टार्ट हो गया। तो मुंजाल सोहा पे आप नज़र रख सकते हैं। नेक्स्ट होगा दोस्तों सेम इसी तरह का, देखो मार्केट डाउन थी फिर भी स्टॉक ने आज पैसा बना के दिया है। स्टॉक है वैभव ग्लोबल, वैभव ग्लोबल में भी इस रेंज से बाहर है स्टॉक। ये डेली कैंडल दिखा देता हूँ, डेली कैंडल में अभी थोड़ा सा ज़्यादा जिग जैग है तो इसलिए हम वीकली कैंडल यूज कर रहे हैं। अभी 450 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, 418 ये हम स्टॉप लॉस रखेंगे इसके अंदर अभी एट प्रेजेंट। और हम 480, 500, 530, 550 इन टारगेट के लिए यहाँ पे रह सकते हैं। बट फिलहाल इसके अंदर हम बात करेंगे कि ये पोल फ्लैग हमको क्या दे सकता है, तो ये पोल फ्लैग अपने को सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन तक के टारगेट के लिए आप इसमें निवेशित रह सकते हैं। ये इस लाइन को हम यहाँ चाहे तो यहाँ पे भी बीट कर सकते हैं। सिक्स हंड्रेड रुपीज़, सिक्स हंड्रेड के लिए यहाँ से फर्दर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के टारगेट अपने को यहाँ से मिल सकते हैं। ये स्टॉक अपने को क्या दे सकता है, ये चीज़ हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि ये स्टॉक अपने को यहाँ से ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट के रिटर्न आपको दे सकता है एक से दो महीने तीन महीने में। मार्च एंड तक के लिए हम इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, दो से ढाई महीने का इन्वेस्टमेंट रहेगा। तो ये था stock Vaibhav global. Next stock है दोस्तों सेम इसी तरीके का स्टॉक जय भारत मारुति। इस रेंज से, इस रेंज का Breakout था। Breakout के बाद देखो इस रेंज को रीटेस्ट करने आया है और 120 के लेवल को सपोर्ट लेके ये ऊपर जा रहा है। हमारा, हमने स्टॉक ना पहले भी डिस्कस किया था, उस टाइम पे हमने जो स्टॉक स्टॉप लॉस यूज किया था वो था हंड्रेड वन रुपीज़ का। ये हमने ऐसे डिस्कस किया था। ये पोल फ्लैग का Breakout था। Breakout के बाद हमारा स्टॉप लॉस था हंड्रेड वन रुपीज़ पे। हमने डिस्कस किया था ये करीबन वन ट्वेंटी रुपीज़ पे ही सेम लेवल पे फिर से मिल रहा है अपने को। ये ये हमने डिस्कस किया था हंड्रेड नाइनटीन पे एग्जैक्टली। तो हंड्रेड नाइनटीन से अभी हंड्रेड ट्वेंटी पे मिल रहा है। सेम स्टॉप लॉस के साथ हम इसमें इन्वेस्टमेंट रह सकते हैं, या फिर हम स्टॉप लॉस को यहाँ पे रखते हैं, ये अगर सर्वाइव करता है तो हंड्रेड सेवन के स्टॉप लॉस के साथ इसमें बने रह सकते हैं। ये स्टॉक अपने को क्या दे सकता है, ये स्टॉक इस पोल फ्लैग का Breakout, तो ये अपने को पोल की लेंथ मिल सकती है। हंड्रेड ट्वेंटी पे अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है हंड्रेड ट्वेंटी एट पे, तो मार्केट क्लोज होने के बाद हंड्रेड ट्वेंटी एट एक वन थर्टी फाइव रुपीज़ का लेवल है, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। इसको क्रॉस करने के बाद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये स्टॉक अपने को one fifty, one fifty, one seventy और टू हंड्रेड लेवल और टू हंड्रेड लेवल तक के लिए भी अपने को इसमें इन्वेस्टमेंट मिल सकती है। टारगेट अपने को ये मिलेंगे और ये रेंज जो अपने को मिल सकती है ये अपने को मिल सकती है thirty to fifty, seventy percent, up to seventy percent के रिटर्न ये स्टॉक अपने को दे सकता है यहाँ से। और अगर आपकी पुरानी होल्डिंग है तो होल्ड करके रखिए, और नई होल्डिंग है तो विद वन जीरो सेवन ये स्टॉप लॉस के साथ इसमें आप नई बाइंग कर सकते हैं। कल मार्केट डाउन जाती है, स्टॉक थोड़ा नीचे मिलता है तो आप इसमें कुछ क्वांटिटी टू से थ्री परसेंट अपने पोर्टफोलियो का या फोर टू फाइव परसेंट अपने पोर्टफोलियो का इसमें ऐड कर सकते हैं। आज के वीडियो का लास्ट स्टॉक देखते हैं दोस्तों। ये स्टॉक है फिलाटेक्स इंडिया। फिलाटेक्स भी हमने पहले बात की थी दोस्तों, ये हमने कभी करीबन ये वाले रेंज पे हमने कभी इसके साथ फोर्टी टू रुपीज़ में एंट्री ली थी। उस टाइम पे स्टॉप लॉस थर्टी सिक्स रुपीज़ का था। अब स्टॉप लॉस पहले टारगेट को अचीव करके ऊपर आ गया है। अब स्टॉप लॉस स्टॉक ट्रेड कर रहा है फिफ्टी थ्री रुपीज़ की रेंज पे। तो अभी एट प्रेजेंट हम देखते हैं अगर कोई फिफ्टी थ्री रुपीज़ पे अगर बाइंग करता है तो उसको स्टॉप लॉस अभी रखना चाहिए फोर्टी फाइव रुपीज़ का। फोर्टी फाइव को हम कर देते हैं रेड कलर में लाइन, एंड आप इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हो फिफ्टी एट, फिफ्टी नाइन के लिए, सिक्सटी फाइव के लिए, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फाइव, एंड 6970 के लिए। तो इन टारगेट के लिए आप इसमें निवेश रहिए, 20 से 30% के रिटर्न ये स्टॉक भी आपको यहाँ से दे सकता है। तो आज के वीडियो में ये स्टॉक थे दोस्तों। मार्केट में आज की जो गिरावट है वो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, हमको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है अपने पोर्टफोलियो वाले स्टॉक में कुछ कुछ चीज़ें ऐड करने का, लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में। तो इस अपॉर्चुनिटी का यूज कीजिए, कुछ कुछ क्वांटिटी ऐड करते रहिए। और जहाँ पे देखो स्विंग ट्रेडिंग और लॉन्ग टर्म दो अलग-अलग चीज़ हैं। स्विंग ट्रेडिंग में आपको प्रॉफिट बुक करते रहना है, रिपीट करते रहना है ten to twenty thirty percent. जहाँ पे आपका ग्रीड लोभ और लाभ में केवल एक मात्रा का फर्क है, उसको समझने की भी ज़रूरत है। तो जहाँ पे आपका ग्रीड आपको अलाउ करता है वहाँ पे प्रॉफिट बुक कीजिए स्विंग ट्रेडिंग में और उस प्रॉफिट को डिप्लॉय करते रहिए लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के अंदर। तो आज के वीडियो में यही था दोस्तों। Thank you very much, have a wonderful time with your family and friends. आज के वीडियो में stocks कैसे लगे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और एक दूसरे की हेल्प करते रहेंगे दोस्तों। तो यही अपना मोटिव है, let's grow together. Thank you friends, जय हिंद, हम फिर मिलेंगे।